नमस्कार, मैं दीप्ति आज लेकर आई हूँ pineapple यानी कि अनानास की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। आपने इसकी बहुत सारी रेसिपी खाई होंगी, लेकिन आज जो मैं बनाने वाली हूँ वो बहुत ही टेस्टी है। आज मैं यहाँ पर pineapple कर्ड सेक बोल सकते हैं आप, और या फिर आप इसको pineapple की लस्सी भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इसे बनाने के लिए करना क्या है, हमें लेना है pineapple और उसको हमें छील लेना है। यहाँ पर इसका छिलका काफ़ी मोटा होता है। बहुत कम लोगों को pineapple पसंद होता है, लेकिन आप अगर ये लस्सी बनाकर पिलाएँगे ना तो उन्हें भी ये बहुत अच्छी लगेगी। यहाँ पर इसको इस तरह से छील कर आप जैसे भी टुकड़े कट करने हो कट कर लीजिए, क्योंकि हम इसे पीसने वाले हैं मिक्सी के जार में डालकर। तो मैंने यहाँ इसको इसी तरह से रफली कट कर लिया है। आज की जो ये लस्सी है, अगर आपको अच्छी लगे ना, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। यहाँ पर मैंने लिया मिक्सी का जार और उसमें हम ये pineapple के पीसेस डाल देंगे। ये थोड़ा सा खट्टा मीठा होता है, तो यहाँ पर हम जो दही लेंगे ना, वो दही हमें बिल्कुल नॉर्मल लेनी है, खट्टी नहीं होनी चाहिए। वैसे भी इस समय सर्दियाँ हैं ना, तो ये घर की जमी हुई बिल्कुल ताज़ी और फ्रेश दही है। तो यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच दही ले ली है और साथ में ले रही हूँ मैं चीनी, क्योंकि ये थोड़ा सा खट्टा मीठा होता है तो इसमें चीनी की ज़रूरत पड़ेगी। दो चम्मच मैंने चीनी ले ली है और इसको अब हम अच्छे से यहाँ पर पीस लेंगे। इस तरह से pineapple में हल्का सा रेसा होता है, तो वो देखिए मैं आगे क्या करूँगी। तो यहाँ पर मैंने इसको बहुत ज़्यादा नहीं चलाया है कि बहुत ज़्यादा चलाया हो, जल्दी से पिस जाता है। और ये देखिए, तो यहाँ पर ये हमारी झागदार pineapple रस्सी जो लस्सी है ना, वो तैयार हो गई है। ये देखिए बढ़िया सी। तो अगर आप ना इसको इसी तरह से पीना चाहते हैं तो इसी तरह से गिलासों में डालकर सर्व कर, कर सकते हैं आप। गर्मी का मौसम हो तो आप इसमें थोड़ी सी आइस ले सकते हैं, आइस डाल लीजिए। लेकिन यहाँ पर आ, मैं बिल्कुल सादा ले रही हूँ, इस समय तो ठंडियाँ हैं और मैंने ताज़ी दही ली है, तो मैं थोड़ा सा इसको छान रही हूँ, क्योंकि बच्चे छोटे हैं ना, उनको अगर रेसे वगैरह आ जाएँगे मुँह में तो फिर बच्चे पसंद नहीं करते हैं। लेकिन अगर आप उनको इस तरह से छान कर देंगे तो बच्चों को बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि एकदम स्मूथ सी हो जाएगी। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी, ऊपर छन्नी में अच्छे से इसका पल्प निकाल रही हूँ, फिर भी मैं हल्का सा रेसा रह जाता है क्योंकि pineapple हल्के से रेसे का होता है। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से इस तरह से छान दिया है। तो इसमें जो ये निकला है ना रेसा, इसको हम हटा देंगे। और ये देखिए हमारी pineapple lassi तैयार हो गई है। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ये रूह अफ़ज़ा ले लिया है, इसको आप इस तरह से गिलासों में कर सकते हैं। आप यहाँ पर चाहे तो चॉकलेट सिरप भी ले सकते हैं।
मैंने यहाँ पर हल्का सा रुआफ़ज़ा लगा लिया है गिलासों में और बस इस तरह से गिलास को फिल कर लीजिए। और ऊपर से आपको चेरी वगैरह डालनी है, टूटी फ्रूटी डालनी है या फिर आपको ड्राई फ्रूट लेने हैं, आप जो भी पसंद करते हैं वो यहाँ पर ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़े से बादाम लिए हैं और ये पिस्ता लिए हुए हैं। एक दो मैं किशमिश यहाँ पर ऐड कर दूँगी जिससे इसमें बढ़िया सा फ्लेवर आ जाएगा। ये बहुत ही इजी और सिंपल सी रेसिपी है, पर बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर अच्छी लगे ना तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए, ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। चलिए सबसे पहले मैं इसे बच्चों के पास लेके चलती हूँ, क्योंकि कोई भी चीज़ बनती है तो बच्चे उसका इंतज़ार करते हैं।